होशे भवश वक्ता की पुस्तक अध्याई छे होशे भवश वक्ता की पुस्तक अध्याई छे चलो, हम यहवा की ओर फिरे क्योंकि उसे ने फाड़ा और वही चंगा भी करेगा उसे ने मारा और वही हमारे घाव पर पट्टी बानेंगा दो दिन के बाद वह हमको जिलाएगा और तीसरे दिन वह हमको उठाकर खड़ा करेगा तब हम उसके सनमुख जिवित रहेंगे आओ हम ग्यान ढूंडे बरन यहोवा का ग्यान प्राप्त करने के लिए बड़ा यतन भी करें क्योंकि यहोवा का प्रगट होना भोरकासा निश् हमारे ऊपर वर्शा की नाइ, बरन वर्शा के अंतकी वर्शा के समान जिससे भूमी सिंचती है आएगा हे प्रेम मैं तुझसे क्या करू, हे यहोदा मैं तुझसे क्या करू, तुम्हारा स्नेह तो भोर के मेग और सबेरे उड़ जाने वाली ओश के समान है इस कारण मैंने भविश्य वक्ताओं के द्वारा उन पर मानों कुलाड़ी चला कर काट डाला और अपने वचनों से उनको घात किया और मेरा न्याय प्रकाश के समान चमकता है। मैं तो बलिदान से नहीं, कुरुपा ही से प्रसन होता हूँ, और होम बलियों से अधिक यह चाहता हूँ कि लोग परमिशुर का ग्यान रखे। परंतु उन लोगोंने आदम की नाई वाचा को तूड़ दिया। उन्होंने यहां मुझसे विश्वास खाक किया है। गिलाद नाम गढ़ी तो अनर्थका रियों के भरी है। वह खुन से भरी हुई है। और जैसे डाकों के दल किसी के घात में बैठते हैं, वैसे ही याजको का दल शकेम के मार्ग में बद करता है। बरन उन्होंने महापाप भी किया है। इसराइल के घाने में मैंने रोए खड़े होने का कारन देखा है। उसमें एप्रेम का चिनाल और इसराइल की अशुदता पाई जाती है। फिर हे यहुदा, जब मैं अपनी प्रजा को बंधुआई से लवटा ले आओंगा, उस समय के लिए तेरे निमित भी पल्टा ठैराया हुआ है।